बृहस्पति जी, आपको क्या नजर आ रहा है इन हार में, इतनी बड़ी हार, पैंतीस, पैंतीस सीट में कांग्रेस पार्टी सिमट के रह गई?
देखिए, सच्चाई तो ये है, कांग्रेस को अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम थी, तिसकी वहाँ डूबी जहाँ पानी बहुत कम था। कांग्रेस की स्थिति वही हुई। कांग्रेस में रहने वाले कांग्रेस के जिम्मेवार लोगों की गलती के कारण आज छत्तीसगढ़ की सरकार चली गई। कांग्रेस को छत्तीसगढ़ की जनता चाहती थी फिर से सरकार बनाओ और फिर से सरकार छत्तीसगढ़ के किसानों की मदद करो, छत्तीसगढ़ महतारी की सेवा करो। लेकिन छत्तीसगढ़ के कुछ ही लोगों ने जिस तरह से देश की आज़ादी की लड़ाई अठारह में देश आज़ाद हो गया होता, अगर ग्वालियर महाराजा ने हिंदू हिंदुस्तान की धर्मों को निभाया होता, अगर हमारे स्वतंत्रता सेनानियों को अंग्रेजों से मिलकर मरवाने का काम नहीं किया होता तो अठारह में देश आज़ाद हो गया होता। उसी तरह से 2000 ये जो 23 है, इसमें फिर से सरकार कांग्रेस की बन गई होती, अगर हमारे राजा महाराजा लोगों की भूमिका अगर सही रहा होता तो।
अच्छा, कौन है वो जिम्मेदार जिसके चलते कांग्रेस पार्टी को 35 सीट पर आना पड़ा? कौन है सबसे बड़ा जिम्मेदार, आप किसको मानते हैं?
सबसे बड़ा जिम्मेवार आप देखे होंगे, सारी दुनिया देखी है, जिस दिन चार पन्ने की इस्तीफा में छत्तीसगढ़ सरकार का एक वरिष्ठ मंत्री इस आशय का आरोप लगाता है कि सात लाख प्रधानमंत्री आवास का पैसा आपने नहीं दिया है, इसलिए मैं इस्तीफा दे रहा हूं, जिसके कारण छत्तीसगढ़ का विधानसभा से लेकर छत्तीसगढ़ की सड़कों से लेकर छत्तीसगढ़ के सांसद और विधायकों का, मंत्रियों, मुख्यमंत्री का घर घेरने का काम हुआ। उस दिन से पॉजिटिव कांग्रेस बीजेपी के पक्ष में गया और निगेटिव कांग्रेस के पक्ष में गया। अगर उसी दिन हमारे राज्य के प्रभारी हाईकमान को रिपोर्ट कर दी होती और उन नेताओं के खिलाफ जिन लोगों ने ऐसा क्रिएट किया था, कार्रवाई हो गया होता उस मंत्री के खिलाफ, तो शायद आज कांग्रेस को ये दिन देखने को नहीं मिला होता। नंबर टू, जब कांग्रेस की इतनी अच्छी योजना थी कि पूरे हिंदुस्तान में चर्चा का विषय होने लगा था, पूरे हमारे दिल्ली के सारे नेता हर राज्य में भाषण देने लगे थे कि अगर हमारी सरकार बनती है उत्तर प्रदेश में, हमारी सरकार बनती है आ, आसाम में, हमारी सरकार बनती है मिजोरम में, हर जगह ये कहा गया था मध्य प्रदेश सहित कि हम छत्तीसगढ़ मॉडल लागू करेंगे, पूरे देश में लागू करेंगे। इस प्रति परिप्रेक्ष्य में छत्तीसगढ़ में पूरे हिंदुस्तान के नेताओं ने अधिवेशन किया और खड़गे जी, राहुल जी, प्रियंका जी, सोनिया जी सबने भाषण में कहा कि छत्तीसगढ़ सरकार बहुत अच्छा काम कर रही है, अगर हमारी सरकार आती है तो पूरे देश में हम ये छत्तीसगढ़ की मॉडल लागू करेंगे।
आपने देखा होगा, ये कहा कि छत्तीसगढ़ की जनता जो हमने वादा किया था लगभग हमने सब पूरे कर दिए हैं। और ये सारी बात अच्छा पॉजिटिव मैसेज गया पूरे प्रदेश के, पूरे देश में गया था। और महज चार दिन के अंदर हमारे राज्य का डिप्टी सीएम इस बात का प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहते हैं कि छत्तीसगढ़ में 36 वादा में से 12 वादा पूरा हुए हैं, बाकी वादे पूरे नहीं हुए हैं। ऐसा कह के सभी हाईकमान नेताओं को चुनौती दे दिया। अगर उसी समय हमारे प्रदेश के प्रभारी शैलजा मैडम हाईकमान को रिपोर्टिंग कर दिया होता और ऐसे नेताओं के खिलाफ कार्रवाई हो गई होती, शायद कांग्रेस को ये दिन देखने को नहीं मिलता। न, नंबर थ्री, आपने रायगढ़ प्रधानमंत्री जी के सभा को देखा होगा, टीवी चैनलों में आप लोगों ने भी कवरेज किया है। सभा भरी सभा में हमारा डिप्टी सीएम ये बोलता है, छत्तीसगढ़ का कांग्रेस का नेता श्री श्री 108 महाराजा सरगुजा बोलते हैं कि देश के प्रधानमंत्री जी छत्तीसगढ़ में जितना उम्मीद था उससे ज्यादा मदद किए हैं, कर रहे हैं और करेंगे। जब इतना अच्छा मोदी जी काम कर रहे हैं तो आपको वोट क्यों दे छत्तीसगढ़ की जनता? ये लोगों के दिमाग बैठाने का काम आदरणीय महाराजा TS सिंहदेव ने किया। और इसकी रिपोर्टिंग अगर हमारे प्रभारी ने कर दी होती दिल्ली हाईकमान को और उनके खिलाफ कार्रवाई हो गई होती तो शायद ये दिन कांग्रेस को देखने को नहीं मिलता। लेकिन ये बहुत बड़ी चूक हुई और हाईकमान के सामने जो प्रभारी का दायित्व था उन्होंने नहीं निभाई, बल्कि हीरो के रूप में TS सिंहदेव को खाली प्रोजेक्ट का काम करी और अपनी फोटो शूट कराने में रह गई, जिस कारण आज सरकार चली गई। और हमारी जो ये बहुत बड़ा गंभीर बात है, जो ऐसे लोग खिलाफ कार्रवाई नहीं होना, और इसके कारण आज सरकार हमारी हाथ से चली गई। और बीजेपी के बी टीम रूम के काम किया है। और TS सिंहदेव ने खुद भी सरगुजा संभाग के अधिवेशन में कांग्रेस की बैठक में स्वीकार किया था कि हम बड़े कांग्रेस के बड़े नेताओं से दिल्ली से मिलकर आए हैं, खुद बोल रहे हैं और मेरे को यकीन है कि वो बोले होंगे तो सच बोले होंगे। तो इस तरह से अगर कहते हैं तो अब TS सिंहदेव साहब सरगुजा महाराज को चाहिए कि मोदी जी से फिर मीट, अरे अमित शाह से फिर जाके मुलाकात करें और उनको कहना चाहिए कि साहब आपकी सरकार, आप कहीं का राज्यपाल हमको बना दो, क्योंकि इतना मदद किया होता सरकार बनाने में तो धर्म निभाना चाहिए उनको भी, तो ये करना चाहिए। और अभी रविवार से मैं जा रहा हूँ दिल्ली और दिल्ली का हाई कमान के सारे नेताओं से मिलकर वस्तुस्थिति से अवगत कराऊंगा ताकि लोकसभा चुनाव के पहले इसका पुनरावृत्ति न हो, कांग्रेस को ज्यादा नुकसान न हो। कांग्रेस के सिपाही होने के नाते हमारा धर्म बनता है कि हम सच्चाई से कांग्रेस को बता सकें।
एक आखिरी सवाल है, ऐसी क्या वजह रही कि इतना सब होने के बाद भी प्रदेश प्रभारी जो है वो हाई कमान को रिपोर्ट नहीं कर रही थी उस चीज़ को लेकर? अगर वो चीज़ पहले हो जाता जैसे आपने कहा तो सरकार बच सकती थी।
अब ये तो समीक्षा हाईकमान करेगा और हाईकमान कर रहे हैं, और मेरे ख्याल से हाईकमान को तत्काल ऐसे प्रभारियों को और ऐसे नेताओं को आ, उसको किनारे का रास्ता दिखा देना चाहिए। और देश में वफादारों की कमी नहीं है और गद्दारों की भी कमी नहीं होता। अगर देश में गद्दार नहीं होते तो अठारह में देश आजाद हो गया होता।
बहुत बहुत धन्यवाद बृहस्पति सिंह जी। तो ये थे हमारे साथ कांग्रेस के पूर्व विधायक बृहस्पति सिंह, जिनका आरोप है कि खुद कई मौक़ों पर उप मुख्यमंत्री रहे TS सिंहदेव ने कांग्रेस की फजीहत कराई है और उसकी रिपोर्टिंग अगर समय पर हाईकमान को हो जाती तो आज छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की ये स्थिति नहीं होती। खबरों के लिए बने रहिए Sadhna News के साथ। Back to studio.